में गूगल की इस प्रोडक्ट का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। कौन सा प्रोडक्ट? Google Calendar. जी हाँ, अब तक आपने यूज़ करने नहीं जाना है तो ये बहुत ही काम की चीज़ है दोस्तों। इसमें आप अपने अलग अलग इवेंट्स, Task और रिमाइंडर सेट कर सकते हैं, लेकिन कैसे सेट करना है जानने में इंटरेस्ट हो तो ये वीडियो डिटेल में देखिए। आइए प्रैक्टिकली मैं बताता हूँ, चलिए शुरू करते हैं। तो Google Calendar एक्सेस करने के लिए सिंपली गूगल पे जाइए, Google Calendar सर्च कीजिए और यहाँ पे पहले लिंक मिलेगी उस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने Calendar ओपन हो जाएगा, राइट। अब यहाँ पे एक बात याद रखना है कि भाई आपका जीमेल लॉगिन होना चाहिए। अब मुझे यहाँ पे ये करंट वीक दिखाई दे रहा है 16 से लेकर 22 तक, राइट। यहाँ पे आज की डेट दिखाई दे रही है 21 फ्राइडे और यहाँ पे मुझे Calendar भी दिखाई दे रहा है पूरा पूरा। लेकिन ये जो व्यू आ रहा है वीक का, ये मुझे डेली या मंथली चाहिए। तो यहाँ पे एक छोटा सा ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको, जिसमें मैं डे वाइज देखना चाहता हूँ, आज का दिन ही बस करंट डेट दिखाई देगा, करंट डे दिखाई देगा बेसिकली। और उसके बाद मैं वीक फिर से लाना चाहता हूँ, फिर मैं मंथ और ईयर वगैरह भी चाहते हैं तो आप ईयर भी ले सकते हैं। पूरा का पूरा साल यहाँ पे आपको दिखाई देगा, पूरा Calendar यहाँ पे दिखाई देगा। फिलहाल हम वीक पे चाहते हैं, ओके। अब यहाँ पे हम क्या क्या कर सकते हैं, Google Calendar के अंदर हम Task कर सकते हैं, सेट अपॉइंटमेंट स्केड्यूल कर सकते हैं, Event भी स्केड्यूल कर सकते हैं। कैसे? तो अब मुझे एक अपॉइंटमेंट सेट करनी है जो कि 22 तारीख को सेट करनी है डेंटिस्ट के साथ दोपहर को 2 से 3। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो टाइमिंग आ रहा है, ये 2 से 3 का आपको स्लॉट दिखाई दे रहा है। इसमें इंटरेस्टिंग बात क्या है, ध्यान से देखिए, इस 2 से 3 में अगर इस बॉक्स में मैं ऊपर हाफ में, ये ये दो हाफ आपको दिखाई देंगे, इस इसमें दो हाफ नहीं दिखाई दे रहे, बट मैं ऊपर हाफ में माउस लेके आता हूँ, ध्यान से देखिए, इस बॉक्स में मैं ऊपर हाफ में क्लिक करता हूँ तो यहाँ से 2 से 3 का अपॉइंटमेंट ऑटोमेटिकली वो दिखाई दे रहा है कि भाई 2 से 3 में आप सेट कर सकते हैं। अच्छा, मैं इसे क्लोज कर देता हूँ और इसी स्लॉट के अंदर मैं इधर क्लिक करता हूँ हब के नीचे, तो आपको दिखाई दे रहा है 2:30 टू 3:30 ऑटोमेटिक आ रहा है। इंटरेस्टिंग है ना, राइट। फिलहाल मैं 2:30 नहीं करना चाहता, 2 से 3, तो मैं एक बार क्लिक करूंगा और मैं यहाँ पे नाम दूंगा अपॉइंटमेंट विथ डेंटिस्ट। तो मैंने ये नाम दे दिया यहाँ पे, तो मैंने अपॉइंटमेंट विद डेंटिस्ट ऐड कर दिया। उसके बाद अपॉइंटमेंट स्केड्यूल पे क्लिक करना मत भूलिए, क्योंकि अपॉइंटमेंट है, Task नहीं, Event नहीं, क्योंकि तीनों भी चीज़ें यहाँ पे दिख रही है। लेकिन फिलहाल अपॉइंटमेंट स्केड्यूल यहाँ पे जाकर आप डेट और टाइम बदल सकते हैं। और उसके अलावा सेटअप स्केड्यूल पे जब आप जाते हैं तो आपको एक और पॉपअप मिलता है जिसमें आपका टाइटल दिखाई देगा, अपॉइंटमेंट ड्यूरेशन दिखाई देगा। भाई अपॉइंटमेंट 1 आवर का चाहिए या 30 मिनट्स। आपका कहना है कि भाई यार 30 मिनट्स का अपॉइंटमेंट है, एक घंटा तो नहीं है मेरा डॉक्टर के पास अपॉइंटमेंट, तो 30 मिनट्स यहाँ पे सेट करो। आपको 15 30 अलग अलग टाइमिंग दिया है, आप यहाँ पे सेट कर लो। उसके अलावा ये रिपीट करना है वीकली या डज नॉट करना है। वीकली रिपीट नहीं करना है भाई, आज के दिन ही है, मतलब कल के दिन ही है, 22 तारीख को इसी दिन है। और रिपीट है तो आप जाकर अलग टाइमिंग में, सपोज संडे को अलग टाइमिंग में है, ट्यूसडे को अलग टाइमिंग में जाकर आप यहाँ पे ऐड बटन पे क्लिक करो and you can literally add the timing, right, 9 AM की जगह आप कुछ और टाइमिंग यहाँ पे सेट कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसे हटा देता हूँ और मैं यहाँ पे रखता हूँ इसको भाई डज नॉट रिपीट, एक ही दिन रख देते हैं, राइट। ऐड डेट भी यहाँ पे ऑप्शन दिया कि भाई एक और डेट पे है दूसरे कोई, तो आप यहाँ पे ऐड डेट करके दूसरे डेट का डेट और टाइम ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे दिया है भाई टाइमिंग कौन सा है वो बता दो। यहाँ पे दिया है कि भाई स्टैंडर्ड टाइमिंग कौन सा है जो कि इंडिया का है, हमने यहाँ पे already select by default selected है, वो रहने दीजिए। स्केड्यूल विंडो दिया है कि भाई यार आप कब तक अपॉइंटमेंट स्केड्यूल कर सकते हैं, इसका सेटिंग कर लो कि भाई साठ दिन पहले कर सकते हैं या तीस दिन पहले ही करना चाहिए, तो ये सेटिंग रख सकते हैं, चार घंटा पहले ही होना चाहिए, ऐसा कुछ यहाँ पे दिया है। तो वो पर्टिकुलर टाइम आने के पहले अपॉइंटमेंट सेट कर सकते हैं। बुक अपॉइंटमेंट सेटिंग्स, यहाँ पे और भी सेटिंग्स दी है आपको कि भाई मैक्सिमम टाइमिंग का कितना लोकेशन वगैरह होना चाहिए। सो फिलहाल यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, फिलहाल नेक्स्ट पे जाते हैं और यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें ऐड करनी है, जैसे book page, photo and name, location of conferencing. Location add करना इसलिए होता है कि आपका Meeting कैसे गूगल मीट पे है, मतलब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग है, डॉक्टर के साथ इन पर्सन Meeting है, तो इन पर्सन है तो भाई लोकेशन यहाँ पे टाइप कर दो, कोई भी एक लोकेशन यहाँ पे टाइप कर दिया मैंने, सपोज घाटकोपर वेस्ट मुंबई में है, और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन ऐड करो, डिटेल ऐड करना है, बुकिंग फॉर्म अगर बुकिंग फॉर्म भी है तो वो भी ऐड करो और बाकी सारी चीज़ें ऐड करके सेव करो। तो ये फाइनली अपॉइंटमेंट विद डेंटिस्ट हो चुका है सेट, राइट। अब इसे आपको डिलीट करना है तो ऑफकोर्स आप इस पर क्लिक करके दोबारा देखिए, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे डिलीट और एडिट ऑप्शन आ जाता है। तो इस तरह से अपॉइंटमेंट सेट होते हैं और आपको 10 मिनट पहले रिमाइंडर आ जाएगा कि भाई यार इसका अपॉइंटमेंट है आपका। इंटरेस्टिंग है ना, तो ज़रूर सेट कीजिए। नॉट जस्ट दैट गाइज, अगर मुझे यहाँ पे अभी सपोज नेक्स्ट टाइम आते हैं, मैं फाइव टू सिक्स के बीच में आता हूँ, फाइव टू सिक्स के बीच में, तो फाइव टू सिक्स के बीच में मैंने क्लिक किया और मुझे एक Task सेट करना है। Task मेरा है बुक रीडिंग का, तो मैं रीड बुक करके डाल देता हूँ कि फाइव टू सिक्स में मुझे बुक रीड करना है। लेकिन ये बुक कैसे रोज़ पढ़ना है मुझे, एक ही दिन नहीं, मतलब बाईस तारीख को नहीं, रोज़ पढ़ना है या फिर वीकली रिपीट करना है फाइव टू सिक्स में। तो मैं यहाँ पे डज नॉट रिपीट पे क्लिक करूँगा और ऑल डे तो नहीं करूँगा, पूरे दिन बुक पढ़ना है तो ये ऑल डे होता है, लेकिन ऑल डे नहीं, ये डज नॉट रिपीट की जगह मैं डेली करूँगा। अगर वीकली चाहिए, वीकली ऑन सैटरडे आ जाएगा, राइट। यहाँ पे और भी ऑप्शन है, बट हम क्या करते हैं डेली कर देते हैं इसको, डेली। डिस्क्रिप्शन ऐड करते हैं कि भाई बुक कौन सा पढ़ रहे हैं, मैं बुक पढ़ रहा हूँ अभी फिलहाल pitch anything, right, pitch anything, तो वो बुक आप यहाँ पे नाम लिख सकते हैं, पिच एनीथिंग बुक का नाम, जो भी आप पढ़ रहे हो उसका नाम लिख दो, माई Task और सेव बटन पे क्लिक करो। सेव करते ये Task यहाँ पे हो जाएगा सेट और ये आपके पूरे दिन के लिए, मतलब आपके पूरे महीने के लिए सेट हो गया। अगर मैं वीक में जाकर यहाँ पे मंथ क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए read book, read book, read book, read book, read book, task set हो गया, राइट। आपको उस Task यहाँ पे आपको दिखाई देता है ये पूरा पूरा। नेक्स्ट, चलो ठीक है, मैं फिर से वीक में आ जाता हूँ और मुझे कोई Event सेट करना है, राइट। Event वीक में आता हूँ, लेकिन वीक में मेरा ये नेक्स्ट वीक आ, आ गया है, तो चलो कोई प्रॉब्लम नहीं। नेक्स्ट वीक सपोज मेरा सत्ताईस तारीख को कोई यहाँ पे Event मुझे सेट करना है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा सत्ताईस तारीख को और Event में जाऊँगा। Event two to three P M है, या फिर कोई और टाइमिंग में है तो वो टाइमिंग भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अब इसमें Event क्या है, ये मैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग Meeting है मेरी, सपोज मेरी मार्केटिंग टीम से Meeting है या सेल्स टीम से Meeting है, तो Meeting with sales team, Meeting with sales team, right. आपका एक कॉन्फ्रेंस Meeting है यहाँ पे, वीडियो कॉल है conference, so Meeting with sales team मैंने लिख दिया। उसके बाद गेस्ट यहाँ पे ऐड करो, ऐड गेस्ट में उनका ईमेल आईडी ऐड करो जिनके साथ आपकी Meeting है। तो मैं यहाँ पे ईमेल आईडी ऐड कर रहा हूँ और ईमेल आईडी ऐड करने के बाद आप इन्हें जैसे ही सेव करोगे, सेंड करोगे, एक नोटिफिकेशन जाएगी। फिलहाल ईमेल आईडी के अलावा नीचे आ जाते, जिसको आपने गेस्ट बनाया है उस गेस्ट की परमिशंस आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं कि भाई ये Event को मॉडिफाई भी कर सकते हैं, मतलब डेट वगैरह टाइम चेंज करना है तो वो दूसरों को इनवाइट भी कर सकता है अगर मैं ये चेक रखूंगा, और वो गेस्ट लिस्ट भी चेक कर सकते हैं कि किसको इसको हमने इनवाइट किया है। तो ये सारे अनचेक कर देता तो ये परमिशंस उसको नहीं मिलेगी। उसके बाद ये लिंक यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि भाई मेरी गूगल मीट पे होने वाली, तो गूगल मीट की ये लिंक भी आप कॉपी करके उनको व्हाट्सअप वगैरह पे भेज सकते हैं, वैसे भी उनको ईमेल जाएगा। अगर आप नहीं करना चाहते गूगल मीट पे, लोकेशन पे करने वाले, ऑफिस में होने वाला है, तो ये क्लोज कर दो और ऐड लोकेशन कर दो यहाँ पे। भाई आपका कोई मतलब इन पर्सन Meeting जैसे हो रहा है कि आपके ऑफिस में कॉन्फ्रेंस रूम में Meeting होने वाली, तो वो लोकेशन आप ऐड कर दो। ओके, सो यहाँ पे उसके बाद डिस्क्रिप्शन और अटैचमेंट, कुछ अटैचमेंट है उसके साथ वो भी ऐड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन भी ऐड कर सकते हैं, मोर ऑप्शंस भी है उसमें भी और डिटेल्स ऐड कर सकते हैं। फिलहाल सेव कीजिए एंड सेंड कीजिए। जैसे आप सेंड करोगे इसे, यहाँ पे ये स्केड्यूल हो चुका है, सेंड करोगे तो वो कैसे मिलेगा सामने वाले को, लेट मी ओपन इट। तो यहाँ पे आपको Meeting दिखाई देगी और यहाँ पे अगर आप Meeting ज्वाइन करना चाहते हो तो यस यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे गूगल मीट का आपको लिंक भी दिखाई देगा, ज्वाइन गूगल मीट। तो इस तरह से ईमेल भी आ जाएगा और इस तरह से Meeting यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं, स्केड्यूल कर सकते हैं। तो Google Calendar का मैंने यूज़ बताया और गूगल मीट के बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो उसका ऑलरेडी वीडियो हमने बनाया है, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ऊपर आई बटन में मिल जाएगी, जरूर चेकआउट कर लेना। अब ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट करना, साथ ही में नए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब करना और कौन से टॉपिक में मुझे वीडियो बनाना चाहिए वो टॉपिक जरूर लिख देना। I will try it guys. Thank you very much for watching. See you in the next video. Till then take care, bye bye.